हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट 27 वीडियो है और आज का हमारा टॉपिक है द्विचर संक्रिया या द्विआधारी संक्रिया, अंग्रेजी में कहते हैं बाइनरी ऑपरेशन। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि द्विचर संक्रिया या द्विआधारी संक्रिया होती क्या है। तो हम लोग इसे ऐसे परिभाषित कर सकते हैं, लिख सकते हैं कि यदि किसी यदि किसी समुच्चय यदि किसी समुच्चय के दो अवयवों दो अवयवों पर संक्रिया करने संक्रिया करने से प्राप्त से प्राप्त नया अवयव नया अवयव नया अवयव भी उसी समुच्चय का अवयव हो, उसी समुच्चय का अवयव हो अवयव हो तो संक्रिया तो संक्रिया को द्विचर या द्विआधारी संक्रिया कहते हैं। द्विआधारी द्विआधारी संक्रिया कहते हैं, द्विआधारी संक्रिया कहते हैं। चलिए अब हम लोग इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मैं यहां पर एक समुच्चय ए ले लेता हूं जिसका एलिमेंट वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये कहां तक चला जाएगा? इन्फिनिटी तक, यानी कि ये प्राकृत संख्याओं का समुच्चय है, प्राकृत संख्याओं का समुच्चय, प्राकृत संख्याओं का समुच्चय को ये निरूपित कर रहा है। देख रहे हैं ना जी। चलिए अब मैं क्या कह रहा हूं कि आप कोई भी दो प्राकृत संख्या लीजिए, आप परिभाषा के अनुसार देखिए, यदि किसी समुच्चय के दो अवयवों पर, यानी कि इस समुच्चय का कोई भी दो अवयव लीजिए, आप एक तीन ले लो, एक सात ले लो, दो नौ ले लो, कोई भी दो अवयव लो, और उनके बीच में यहां पर एक संक्रिया कर रहा हूं, कौन सा? योग की। यहां देख रहे हैं ना, बीच में एक ऑपरेशन हो रहा है, किसका? योग का, प्लस का। देख रहे हैं ना, बीच में प्लस किया मैंने, यानी कि ये एक संक्रिया है, ऑपरेशन है, प्लस ये दोनों के बीच में हमने क्या संक्रिया की? प्लस की, तो हमें एक नया अवयव प्राप्त होगा। यहाँ पे क्या प्राप्त होगा? चार। यहाँ पे क्या प्राप्त होगा? आठ। यहाँ पे क्या प्राप्त होगा? ग्यारह। तो हम लोग देख रहे हैं कि इस समुच्चय का दो अवयव लेकर इस पर हम संक्रिया कर रहे हैं, कौन सा? योग की संक्रिया कर रहे हैं, और योग करने से हमें जो नया अवयव प्राप्त हो रहा है, यह अवयव भी इसी समुच्चय का है। देख लीजिए, ये सब भी इसी समुच्चय के हैं।
जो नया अवयव प्राप्त हो रहा है वो क्या हो रहा है, इसी समुच्चय का अवयव है। यानी हम यहाँ कह सकते हैं कि यहाँ पर योग जो है, ऑपरेशन जो हो रहा है योग, दो प्राकृत संख्याओं का योग जो हम देख रहे हैं, यह कैसी संक्रिया है, द्विआधारी संक्रिया है। क्लियर हो गया परिभाषा से। यदि किसी समुच्चय के दो अवयव, यानी इस समुच्चय का कोई भी दो अवयव लेने पर और उनके बीच हम लोग योग की संक्रिया कर रहे हैं, तो योग की संक्रिया करने पर हम देख रहे हैं कि जो नया अवयव प्राप्त हो रहा है वह भी इसी समुच्चय का अवयव है, इसलिए दो प्राकृत संख्याओं का योग आपका क्या है, एक द्विआधारी संक्रिया है। अब यहां जो हम देख रहे हैं, यहाँ जो भी हम एलिमेंट ले रहे हैं उनके बीच ऑपरेशन करने के लिए, वो पेयर में ले रहे हैं, दो दो ले रहे हैं, है ना जी, पेयर में ले रहे हैं, और उनके बीच ऑपरेशन करने पे जो हमें प्राप्त हो रहा है वो सिंगल एक मान प्राप्त हो रहा है, वो भी इसी समुच्चय का अवयव हो रहा है। देख रहे हैं ना, ये चीज हम देख रहे हैं। तो यहां जो हम पेयर में एलिमेंट ले रहे हैं, जैसे वन थ्री लिए हैं, ये किससे बिलोंग करेगा, ए क्रॉस ए से, ए ए के कार्टेशियन प्रोडक्ट से, ये वन सेवन भी, उसी तरह से यहाँ टू नाइन भी बिलोंग करेगा। तो हम लोग यहाँ इसको द्विचर संक्रिया को इस प्रकार भी परिभाषित कर सकते हैं कि किसी किसी अरिक्त समुच्चय, किसी अरिक्त समुच्चय ए में द्विचर संक्रिया, द्विचर संक्रिया एक फलन है, एक फलन है। अब कहोगे कि सर ये फलन कैसे है, तो देखिए फलन इसलिए हम लोग कह रहे हैं क्योंकि देखो मैं यहां पर क्या कर रहा हूं, जैसे इसी को देखो ऊपर वाले एग्जांपल को, मैं यहां क्या कर रहा हूं, ऑर्डर्ड पेयर में मैं एलिमेंट्स ले रहा हूं और उनके बीच ऑपरेशन कर रहा हूं, जो हमें मान प्राप्त हो रहा है वो अद्वितीय मान प्राप्त हो रहे हैं, यूनिक, हमें यूनिक मान मिल रहे हैं, यानी कि एक्चुअल में हम लोग जो एलिमेंट ले रहे हैं ये पेयर में, ये आपके क्या कहलाएंगे, यहाँ बाइनरी ऑपरेशन के लिए वो प्रांत वाले अवयव कहलाएंगे और रखने पे जो मान प्राप्त होगा वो परिसर वाले होंगे, है ना। वो परिसर वाले एलिमेंट जो होंगे किससे बिलोंग करेंगे, सेट ए से ही बिलोंग कर रहे हैं। इसका मतलब ये एक फलन हुआ, द्वितीय संक्रिया भी एक प्रकार का क्या हुआ, फलन हुआ, जो ए क्रॉस ए के प्रत्येक अवयव, ए क्रॉस ए के प्रत्येक अवयव, देख लीजिए ए क्रॉस ए के, ए क्रॉस ए के जितने भी अवयव होंगे, आप कोई भी इसमें ऑर्डर पेयर ले सकते हो, प्रत्येक अवयव ए क्रॉस ए के प्रत्येक अवयव, या कह सकते हैं प्रत्येक अवयव लिखने की जगह पे हम लोग लिख सकते हैं प्रत्येक क्रमित युग्म में लिख सकते हैं, ठीक है, प्रत्येक अवयव लिखिए, ए क्रॉस ए के प्रत्येक अवयव या क्रमित युग्म, कौन से क्रमित युग्म, ए बी क्रमित युग्म मान लेते हैं, को ए के अद्वितीय अवयव से संबद्ध करता है, संबद्ध करता है। समझ गए? द्विचर संक्रिया भी एक फलन है जो ए क्रॉस ए के प्रत्येक अवयव या क्रमित युग्म, यानी ए क्रॉस ए के प्रत्येक अवयव कहने का मतलब आप कोई भी दो अवयव वाला है ना, दो अवयव ले लीजिए, सेट ए का कोई भी दो अवयव ले लीजिए, कोई भी आप एनीथिंग, जैसे चार और पंद्रह ले सकते हैं, और इनके बीच जब योग का ऑपरेशन करेंगे तो जब हमें प्राप्त होगा मान वो भी आपका इसी समुच्चय का होगा। देख रहे हैं ना, तो ए क्रॉस ए के प्रत्येक अवयव या क्रमित युग्म ए बी को ए के अद्वितीय अवयव से संबंधित करता है, इससे है ना, ए के अद्वितीय अवयव से संबंधित करता है। देख रहे हैं ना, यहां पर इस प्रकार हम लिख सकते हैं कि यहां जो अगर मान लीजिए ए और बी के बीच ऑपरेशन करना है तो जनरली हम लोग ए स्टार बी लिखते हैं, ये ऑपरेशन के लिए हम सिंबल यूज करते हैं। यहाँ पे अब छिपा हुआ है, यह ऑपरेशन है क्या आपके क्वेश्चन में डिफाइन होगा। कहीं कहीं क्या करेगा, ए ऑपरेशन बी बराबर ए प्लस बी, तो इसका मतलब है कि ए और बी के बीच का ऑपरेशन क्या है कि दोनों का योग। कहीं कहीं दे देगा कि ए ऑपरेशन बी बराबर में A square plus B square, इसका मीनिंग क्या है कि ए ऑपरेशन बी का मतलब हुआ कि दोनों के वर्गों का योग। तो यहाँ पे ये कुछ भी हो सकता है, तो आपके क्वेश्चन में वो डिफाइन होगा। ठीक है, जैसे हमने यहाँ पे योग की बात की है उसी तरह से यहाँ पर कोई ऑपरेशन डिफाइन होगा आपके क्वेश्चन में, उसी के अनुसार हमें काम करना होगा। तो हम लोग जनरली ऑपरेशन के लिए, संक्रिया के लिए स्टार का यूज कर सकते हैं। तो हम लिख सकते हैं कि फलन, फलन स्टार, यानी कि स्टार क्या है, एक बाइनरी ऑपरेशन है। फलन स्टार कैसे डिफाइन होगा, तो A cross A to A, A cross A to A, यानी कि जो एलिमेंट हम लोग लेंगे वो किसके लेंगे, ए क्रॉस ए के, ए क्रॉस ए के एलिमेंट लेंगे, और ए क्रॉस ए के सभी एलिमेंट के लिए, ए क्रॉस ए के सभी एलिमेंट के लिए, देख लीजिए प्रत्येक अवयव के लिए, ए क्रॉस ए के प्रत्येक अवयव के लिए, यानी हर एक एलिमेंट के लिए बात करेंगे, हर एक एलिमेंट के लिए आप इसमें कोई भी पेयर ले सकते हो। इसका मतलब कि हम लोग फंक्शन में देखते हैं कि अगर मान लीजिए एफ ए से बी में फलन है तो ए के प्रत्येक अवयव का इसमें प्रतिबिंब मिलना चाहिए, ये देखे थे ना। तो उसी तरह यहां भी देख रहे हैं कि ये संक्रिया स्टार जो है आपका एक फलन है, जहां ए क्रॉस ए के प्रत्येक अवयव के लिए, है ना, ए क्रॉस ए के प्रत्येक अवयव के लिए क्या होगा, प्रत्येक अवयव ए के अवयवों के साथ संबद्ध रहता है। यानी कि जो एलिमेंट लेंगे वो पेयर में लेंगे, ऑर्डर पेयर में लेंगे, और उनसे जो मान प्राप्त होगा है ना, जिनके परिसर वाले मान प्राप्त होंगे वो किससे बिलोंग करेंगे, सेट ए से ही बिलोंग करेंगे, ठीक है। तो अब इसका मीनिंग आप समझ लीजिए कि स्टार क्या है, एक ये ऑपरेशन स्टार जो हो रहा है ये एक द्विचर संक्रिया है, तो यह एक फलन होगा। कैसा फलन होगा, तो A cross A to A पर डिफाइन होगा, यानी कि उसके प्रांत ए क्रॉस ए होगा और सह प्रांत ए होगा, यानी इसके परिसर का मान ए से बिलोंग करेगा, परिसर वाले अवयव इससे मिलेंगे, ठीक है। और यहां लिख सकते हैं समुच्चय, समुच्चय ए पर एक द्विचर, द्विचर संक्रिया कहलाता है, द्विचर संक्रिया कहलाता है। यानी कि जो आपका द्विचर संक्रिया होता है वह एक फलन होता है A cross A to A पर, यानी उसके प्रांत के अवयव ए क्रॉस ए होंगे, है ना, प्रांत ए क्रॉस ए होगा और उसका परिसर ए से बिलोंग करेगा। कहने का मतलब रखने वाले एलिमेंट ए क्रॉस ए के ऑर्डर पर होंगे और उनके बीच ऑपरेशन स्टार करने पर, संक्रिया स्टार करने पर जो मान प्राप्त होगा वह किससे होगा, वह ए से ही बिलोंग करेगा, तब उसे समुच्चय ए पर एक द्विचर संक्रिया कहेंगे। समझ गए? वही मैंने ऊपर भी बताया, इस परिभाषा में भी वही दिख रहा है कि यदि किसी समुच्चय ए समुच्चय के दो अवयवों पर संक्रिया करने पर प्राप्त नया अवयव भी उसी समुच्चय का अवयव हो तो संक्रिया को क्या कहते हैं, द्विचर संक्रिया या द्विआधारी संक्रिया कहते हैं। तो यहाँ पर भी वही डिफाइन हो रहा है कि स्टार फलन star A cross A to A पर अगर डिफाइन होता है तो उसे समुच्चय ए पर एक द्विचर संक्रिया कहेंगे। समझ गए? क्लियर है? दोनों एक ही मतलब है, तो थोड़ा अच्छे से इसको समझिएगा, बहुत ही जरूरी है ये चीज समझना, बाइनरी ऑपरेशन को समझना बहुत जरूरी था। आपको मैंने दो तीन तरीके से बता दिया, जो आपको अच्छा लगे उसे आप याद कर लोगे। अब हम लोग बात करते हैं कि किसी समुच्चय पर द्विचर संक्रियाओं की संख्या क्या होगी जब वो समुच्चय परिमित हो। ध्यान रखिएगा, परिमित समुच्चय के लिए ही द्विचर संक्रियाओं की संख्या हम लोग याद कर सकते हैं, अपरिमित के लिए नहीं। चलिए, तो हम लोग किसी समुच्चय ए के लिए चेक कर लेते हैं। तो हम लोग बात करेंगे किसी समुच्चय, किसी समुच्चय ए पर द्विचर संक्रिया। अच्छा, किसी समुच्चय ए पर द्विचर संक्रिया एक फलन होता है। कैसे फलन होता है? तो ए क्रॉस ए से ए में एक फलन है, है ना। किसी समुच्चय ए पर द्विचर संक्रिया क्या है? ए क्रॉस ए से ए में एक फलन है, अभी मैंने आपको बताया था। इसलिए हम लोग यहां लिख सकते हैं कि समुच्चय, समुच्चय ए पर द्विचर संक्रियाओं की संख्या, कितनी द्विचर संक्रियाएं हो सकती है समुच्चय पर, उसकी संख्या कैसे निकालेंगे, तो वह बराबर होगा ए क्रॉस ए से ए में जितने फलन होंगे उनकी संख्या पर। सिंपल सी बात है, फलनों की संख्या पर। तो मैंने फलनों की संख्या निकालने के लिए आपको क्लास इलेवेंथ में बता रखा है, ठीक है, वह कैसे निकालेंगे, तो समुच्चय ए के अवयवों की संख्या के घात में हो जाएगा समुच्चय ए क्रॉस ए के अवयवों की संख्या, ठीक है। यानी अगर हम यहां पे मान लें, माना समुच्चय ए में अवयवों की संख्या m है, तो समुच्चय ए पर द्विचर संक्रियाओं की संख्या, संक्रियाओं की संख्या किसके बराबर हो जाएगी, तो हो जाएगी यहां से देखिए ए में कितने अवयव हैं, m है, ठीक है, और इसके पावर में ए क्रॉस ए के अवयव, तो जब समुच्चय ए में m अवयव है तो ए क्रॉस ए में कितने अवयवों की संख्या होगी, m इंटू एम यानी एम स्क्वायर, यानी ए का m का पावर एम स्क्वायर हो जाएगा यहाँ से ये फॉर्मूला। यदि समुच्चय ए में m अवयव हो तो समुच्चय ए पर द्विचर संख्याओं की संख्या क्या होगी, m का पावर एम स्क्वायर। यानी अगर मैं मान लेता हूं यहाँ पर एक समुच्चय ए है जिसके अंदर अवयव एक और दो है, तो इस पर द्विचर संख्याओं की संख्या, तो हम देख रहे हैं कि समुच्चय में अवयवों की संख्या दो है, तो द्विचर संख्याओं की संख्या क्या होगी, दो का पावर दो का स्क्वायर, देख रहे हैं इसी तरह ना, तो दो का पावर चार यानी कि सोलह द्विचर संख्याओं की संख्या आ जाएगी। समझ गए। अब ये द्विचर संख्या कई तरह से हो सकती है, योग, अंतर, गुणा, भाग, जो भी है, कई तरह की द्विचर संक्रियाएं हो सकती है, है ना, उनके बीच में कोई भी ऑपरेशन हो सकता है। टोटल आपके कितने ऑपरेशन होंगे, सोलह, सोलह द्विचर संक्रियाएं होंगी। चलिए अब हम लोग द्विचर संक्रियाओं के प्रकार के बारे में बात करते हैं, यानी बाइनरी ऑपरेशन के टाइप्स के। तो पहला देखते हैं हम लोग क्रम विनिमय, क्रम विनिमय, क्रम विनिमय द्विआधारी, द्विआधारी संक्रिया, अंग्रेजी में कहेंगे कम्यूटेटिव, कम्यूटेटिव बाइनरी ऑपरेशन।
कम्यूटेटिव बाइनरी ऑपरेशन। हम लोग क्रम विनिमय नियम पढ़े थे ना, वो इसी पे आधारित है। सेवन एट नाइन टेंथ में हम लोग पढ़े हुए हैं, इसी पर आधारित है। हम लोग कह सकते हैं कि किसी किसी समुच्चय किसी समुच्चय ए में एक द्विआधारी संक्रिया द्विआधारी संक्रिया यानी बाइनरी ऑपरेशन स्टार क्रम विनिमय क्रम विनिमय कहलाती है कहलाती है यदि ए ऑपरेशन बी इक्वल हो B operation A for all A B belongs to set A. ठीक है, तो ध्यान रखना होगा कि क्रम विनिमय के लिए सबसे पहले तो ध्यान देना होगा कि वो जो संक्रिया दिया हो, जो ऑपरेशन दिया हो, वो पहले आपका एक बाइनरी ऑपरेशन होना चाहिए। देख रहे हैं ना, किसी समुच्चय ए में एक द्विआधारी संक्रिया यानी वो बाइनरी ऑपरेशन और पहले से होना चाहिए। बाइनरी ऑपरेशन स्टार क्रम विनिमय कहलाती है, कब कहलाती है? जब ए ऑपरेशन बी बराबर हो बी ऑपरेशन ए के for all A B belongs to A. A B किसे बिलोंग करे? सेट ए से। ठीक है, जैसे मैं यहाँ पे एक उदाहरण की बात करता हूं, एक एग्जांपल लेते हैं। मैं यहां कह रहा हूं कि स्टार एक ऑपरेशन है, है ना, किस पर हम लोग मान लेते हैं, हम लोग मान लेते हैं कैसे डिफाइन है वो, n cross n to n ऐसे लिखिए, या सिंपली आप लिख सकते थे कि स्टार जो ऑपरेशन है नेचुरल नंबर पर है, ठीक है, या n cross n to n ऐसे लिख दिए। और एक ऐसे डिफाइन है A star B equal to में A plus B for all A B belongs to natural number. मैंने ये एक क्वेश्चन ले लिया। अब हमें बताना है कि यह बाइनरी ऑपरेशन है कि नहीं और ये क्रम विनिमय है कि नहीं। ठीक है, यानी कहने का मतलब पहले हमें ये देखना होगा कि बाइनरी ऑपरेशन है कि नहीं। अगर मुझे क्रम विनिमय भी कह दे कि आपको चेक करना है कि कम्यूटेटिव बाइनरी ऑपरेशन है कि नहीं, तो पहले तो ये बाइनरी ऑपरेशन होना चाहिए। तो वो कैसे चेक करेंगे? तो अगर मैं बात करूं A B belongs to N, यानी ए बी नेचुरल नंबर लूंगा, तो ए और बी के बीच ऑपरेशन करूंगा तो वह किसके बराबर है? ए प्लस बी। तो हम लोग जानते हैं कि दो प्राकृत संख्याओं का योग, दो प्राकृत संख्याएं ए बी का योग भी आपका क्या होगा? एक प्राकृत संख्या होगा। ठीक है, दैट मीन्स ये आपका एक क्या हो गया, बाइनरी ऑपरेशन हुआ ना। देख रहे हैं ना कि इस समुच्चय का, इस समुच्चय का एक अवयव लेते हैं, यानी कहने का मतलब कि एन का समुच्चय, एन का दो अवयव ए और बी लेकर, या ऐसे कर सकते हैं कि एन क्रॉस एन का एक अवयव ए बी लेकर, ऑर्डर पेयर ए बी लेकर उनके बीच ऑपरेशन करने पे जो मान प्राप्त हो रहा है वह उसी एन से बिलोंग कर रहा है। दैट मीन्स ये बाइनरी ऑपरेशन हो गया। अब ये बाइनरी ऑपरेशन है, यहाँ तो हमें पता चल गया कि बाइनरी ऑपरेशन है, तो ये कम्यूटेटिव है कि नहीं ये हमें बताना है। ये समझ में आया ना बाइनरी ऑपरेशन क्यों है, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि अगर ए बी नेचुरल नंबर है तो उनके बीच ये ऑपरेशन करने पर हमें जो वैल्यू निकल रहा है वो भी आपका क्या निकल रहा है, वो भी आपका नेचुरल नंबर ही मिल जा रहा है। दैट मीन्स ये बाइनरी ऑपरेशन है, और बाइनरी ऑपरेशन है तो हमें कम्यूटेटिव चेक करना है, तो लिखेंगे फॉर कम्यूटेटिव यानी क्रम विनिमय के लिए, कम्यूटेटिव, कम्यूटेटिव के लिए ए ऑपरेशन बी बराबर होना चाहिए बी ऑपरेशन ए के, for all A B belongs to किस से, तो एन से। ठीक है, तो आप पहले एल एच एस लो, ए ऑपरेशन बी, तो ए ऑपरेशन बी, ए और बी के बीच का ऑपरेशन क्या है, ए प्लस बी। अच्छा आर एच एस लो, तो आर एच एस लोगे तो बी ऑपरेशन ए है, तो इसका, इसके अकॉर्डिंग चलोगे तो क्या करें, पहले और दूसरे वाले को जोड़ ले रहे हैं, तो यहाँ पहले और दूसरे वाले को जोड़ेंगे तो बी प्लस ए हो जाएगा। तो हम लोग बी प्लस ए को ए प्लस बी भी लिख सकते हैं, क्योंकि योग के क्रम विनिमय नियम से, क्रम विनिमय नियम से हम लोग पढ़े हैं ना कि दो प्राकृत संख्याओं का योग, दो प्राकृत संख्याओं के लिए, दो प्राकृत संख्याओं के लिए a plus B B plus A के बराबर होगा, क्रम विनिमय नियम से हम लोग जानते हैं। तो b प्लस ए को ए प्लस बी भी लिख सकते हैं कि नहीं, तो देखो ये दोनों वैल्यू सेम आ गए, यानी कि यहाँ ए ऑपरेशन बी बराबर है बी ऑपरेशन ए के, for all A B belongs to natural number. ठीक है, तो इसका मतलब यह क्या हुआ, कम्यूटेटिव हो गया। समझ गए ना। यह जो, यह जो आप देख रहे हैं बाइनरी ऑपरेशन, ये क्या है, क्रम विनिमय बाइनरी ऑपरेशन है, क्रम विनिमय द्विआधारी संक्रिया है। अच्छा, मैं यहाँ पे अगर दूसरा कोई ऑपरेशन लेके चलूं, मान लो मैं ऐसा लेता हूं, तो स्टार एक ऑपरेशन है n cross N to N पर डिफाइन है, और ए ऑपरेशन बी कैसे डिफाइन है, तो ए ऑपरेशन बी बराबर है ए माइनस बी के, for all A B belongs to N. तो मैं आपसे कहूंगा कि आप बताओ कि ये कम्यूटेटिव बाइनरी ऑपरेशन है कि नहीं। तो पहले तो ये बाइनरी ऑपरेशन है या नहीं ये पहले पता होना चाहिए। तो अगर मैं ए बी की बात करूं, ये दोनों नेचुरल नंबर है, तो उनके बीच ऑपरेशन करने पर ए माइनस बी हो रहा है, जो कि हमेशा नेचुरल नंबर नहीं होगा। आप एग्जाम्पल से देख सकते हो।
आप एक और तीन ले लो, एक तीन के बीच ऑपरेशन करो तो एक में से तीन घटाएंगे माइनस दो आएगा, जो कि नेचुरल नंबर नहीं है। तो हम लोग देख रहे हैं कि एन के दो अवयव लेने पे उनके बीच ऑपरेशन करने पे एन से वो बिलोंग नहीं कर रहा है, जो मान प्राप्त हो रहा है वो एन से बिलोंग नहीं कर रहा है। तो ये बाइनरी ऑपरेशन नहीं है, ये द्विआधारी संक्रिया नहीं है, इसलिए हम लोग कहेंगे कि ये बाइनरी ऑपरेशन ही नहीं है, इसलिए हम लोग इसे कम्यूटेटिव है कि नहीं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि पहले उसे बाइनरी ऑपरेशन होगा तब ना हम उसे देखेंगे कम्यूटेटिव है कि नहीं। तो लिख देंगे सीधे बाइनरी ऑपरेशन ही नहीं है तो कम्यूटेटिव का सवाल ही नहीं उठता है। समझ गए। अगला सेकंड देखते हैं हम लोग। अगला है आपका दूसरा साहचर्य, साहचर्य द्विआधारी संक्रिया, साहचर्य द्विआधारी संक्रिया, अंग्रेजी में कहेंगे associative, associative binary operation, binary operation, associative binary operation. चलिए तो हम लोग इसको डिफाइन करते हैं। तो यहाँ लिख सकते हैं कि किसी, किसी समुच्चय, किसी समुच्चय ए में, ए में द्विआधारी संक्रिया, द्विआधारी या द्विचर संक्रिया, द्विआधारी संक्रिया, द्विआधारी संक्रिया स्टार साहचर्य, साहचर्य कहलाता है, कहलाता है यदि A operation B operation C बराबर हो A operation B operation C के, for all A B C belongs to set A. तो यहां भी हमें देखना होगा कि द्विआधारी संक्रिया पहली होनी चाहिए। जो आपके पास ऑपरेशन दिया वो क्या होना चाहिए, एक बाइनरी ऑपरेशन होना चाहिए, तब वह साहचर्य कह, साहचर्य कहलाएगा। कब, जब A operation B operation C बराबर हो A operation B operation A operation B operation C, इसके बराबर हो। यहां ध्यान रखना, इसको जल्दी से पढ़ेंगे ए ऑपरेशन बी और फिर थोड़ा सा रुकेंगे और फिर कहेंगे ऑपरेशन सी। यहाँ, यहाँ भी इसी तरह से A operation B operation C, इसको एक साथ पढ़ेंगे, इसको थोड़ा सा रुक के पढ़ेंगे, समझे ना बात को। देखो यहाँ कैसे मैं पढ़ रहा हूँ, A operation B operation C, थोड़ा इसको तेजी से पढ़ेंगे, यहाँ थोड़ा सा रुक जाएंगे। इसका मतलब ये होगा कि ये एक साथ है, ये अलग है, यानी कि पहले इनके बीच ऑपरेशन हो रहा है। छोटे वाले ब्रैकेट का मतलब क्या है, पहले इनके बीच ऑपरेशन करेंगे, जो आएगा उसके साथ फिर सी का ऑपरेशन करेंगे। तो यहाँ जो ये ऑपरेशन देख रहे हैं, यह, यह ऑपरेशन द्विआधारी पहले होना चाहिए, और द्विआधारी होने ऑपरेशन स्टार जो है अगर द्विआधारी है तो साहचर्य कहलाएगा कब, जब A operation B operation C बराबर हो A operation B operation C के।
क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। और ये ए बी सी किसे बिलोंग करेगा, सेट ए से। इस पे भी आप एग्जाम्पल लेके चेक कर सकते हैं, मैं आप एक एग्जाम्पल लेके भी आपको दिखा सकता हूँ। मैं कह रहा हूं स्टार एक द्विआधारी संक्रिया है एन क्रॉस एन पर, N cross N to N पर, ठीक है। कैसे है, तो ए ऑपरेशन बी यहाँ डिफाइन है, ए ऑपरेशन बी डिफाइन है ए इंटू बी से, for all A B belongs to natural number. तो देख लीजिए यह एक बाइनरी ऑपरेशन इसलिए है क्योंकि अगर मैं दो नेचुरल नंबर लूं और उनका प्रोडक्ट निकालूं तो वो भी आपका नेचुरल नंबर ही होगा, तो ये बाइनरी ऑपरेशन है। तो चलिए अब साहचर्य के लिए बात करते हैं। तो फॉर एसोसिएटिव, यानी एसोसिएटिव के लिए, एसोसिएटिव के लिए क्या होना चाहिए, तो हमें देखना होगा कि A operation B operation C बराबर हो A operation B operation C के, for all A B C belongs to किससे, तो यहाँ बिलोंग्स करेगा किससे, आपके यहाँ क्या दिया है नेचुरल नंबर, ठीक है। चलिए तो हम इसका एल एच एस लेते हैं। एल एच एस में है A operation B operation C, थोड़ा ऑपरेशन का सिंबल आप सही से देना। चलिए तो ए और बी के बीच का ऑपरेशन क्या हो रहा है, ए इंटू बी हो जा रहा है, फिर ऑपरेशन सी अलग, यानी पहले इसके बीच ऑपरेशन कर लिए ये वाला। अब देखिए अब इसका इसका ऑपरेशन क्या है, तो देखो इसका मीनिंग समझो, ये ऑपरेशन हट जा रहा है, ये गुना हो जा रहा है आपस में, तो यहाँ भी ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, ए बी सी आ जाएगा। आर एच एस लो, तो यहाँ है A operation B operation C, तो पहले बी और सी के बीच ऑपरेशन होगा तो वो बी सी बन जाएगा इसके अकॉर्डिंग, और फिर इनके बीच में ऑपरेशन होगा तो ये ए बी सी हो जाएंगे, तो ये दोनों इक्वल हो गया ना। तो हम देख रहे हैं कि A operation B operation C बराबर है A operation B operation C के, for all A B C belongs to N. That means ये जो ऑपरेशन आप देख रहे हैं, ये जो ऑपरेशन है यह कैसा है, एक आपका साहचर्य द्विआधारी संक्रिया है, है ना, एसोसिएटिव बाइनरी ऑपरेशन है। समझ गए? तो इस वीडियो को अब यहीं पे इन कर देते हैं, नेक्स्ट वीडियो में आगे हम लोग बात करेंगे। चलिए तो हमारे तीन चैनल है, तीनों को आप सब्सक्राइब कर लेंगे। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है भारती भवन, भारती भवन रविकांत सर, रविकांत सर। और तीसरा है रविकांत सर। और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे संबंधित नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और यहां पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं।